कितनी बार आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने एक शूट ख़त्म किया है और उसके बाद जब आप फाइल्स को अपने सिस्टम पे डालते हैं तो आपको लगता है कि यार यहाँ पे लाइट थोड़ा सा कम हो गई है, यहाँ पे लाइट थोड़ा सा ज़्यादा होती तो बेटर होता, या यहाँ पर ये प्रॉप मैं रख लेता, या गारमेंट को मैं इस तरीके से स्टाइल कर लेता। ये सब इसलिए होता है क्योंकि आपके कैमरे के पीछे की जो स्क्रीन है, आप अपनी इमेज को क्लिक करने के बाद उस पर रिव्यू करते हो। छोटी सी स्क्रीन है, आप कंटिन्यूस शूट कर रहे हो, आप जब रिव्यू करोगे तो आप क्या देखोगे? आप ज़्यादातर उसके अंदर नोटिस करते हो जो स्टाइलिंग या पोजिंग, किस तरीके का पोजिंग आ रही है, किस तरीके की लाइटिंग आ रही है। पर एक छोटी सी स्क्रीन और जब आप डेस्कटॉप के ऊपर उसको इमेज को लेके जाते हो, वहां पर जो बड़ी स्क्रीन पर आपको जो इमेज दिखाई देती है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाता है, आपको अपनी सारी कमियां दिखाई देनी शुरू हो जाती हैं। तो अगर मैं ये कहूं कि आपको अपने कैमरा की बैक स्क्रीन के ऊपर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए जब भी आप कोई बड़ा शूट करने जा रहे हो, आपको शूट करना चाहिए टीदर्ड, यानी कि आपको अपने कैमरा को कनेक्ट कर देना चाहिए अपने लैपटॉप के साथ या डेस्कटॉप के साथ, और वहां पर उतनी बड़ी स्क्रीन पर आपको अपनी इमेजेस को देखना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इफेक्टिवली अपने कैमरा को अपने लैपटॉप के साथ या डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और बड़ी स्क्रीन के थ्रू आप अपनी इमेजेस को रिव्यू कर सकते हैं, उसके थ्रू आप क्लिक कर सकते हैं अपनी पिक्चर्स को, ताकि आप छोटी से छोटी गलती को भी नज़रअंदाज ना करें, उसको भी आप देख पाएं, उसको वहीं पर करेक्ट कर पाएं। आपका वाइट बैलेंस एक्यूरेट हो, आपकी लाइटिंग एक्यूरेट हो, हर चीज बिल्कुल परफेक्ट जब आप शूट कर रहे हो वहां पर कैप्चर हो जाए। Hi, my name is Vipin Gaur and I am a commercial and fashion photographer और पिछले बारह साल से मैं फोटोग्राफी कर रहा हूं। इस वीडियो में मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूं वो है एक इजी तरीका टीदरिंग सेटअप क्रिएट करने का। और टीदरिंग सेटअप क्रिएट करने के लिए आपको ज़रूरत होती है सिर्फ दो चीज़ों की, एक सॉफ्टवेयर जिसके अंदर कि आप अपनी इमेजेस को कैप्चर करेंगे और एक केबल जिससे कि आप अपने कंप्यूटर को अपने कैमरा के साथ में कनेक्ट करेंगे। दो तरीके के सॉफ्टवेयर आते हैं, एक तो वो सॉफ्टवेयर जो कि कैमरा मैन्युफैक्चरर्स बनाते हैं, यानी कि आपके कैमरा के साथ में आते हैं, और दूसरे वो सॉफ्टवेयर जो कि थर्ड पार्टीज क्रिएट करती हैं, जैसे कि अडोबे का लाइटरूम और CaptureOne. तो यहां पर जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे CaptureOne की। CaptureOne मैं पिछले एक डेढ़ साल से इस्तेमाल कर रहा हूं। उससे पहले जो मैं इस्तेमाल करता था वो करता था लाइटरूम। तो लाइटरूम से मैंने CaptureOne पे शिफ्ट क्यों किया वो भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। यहां पर बेसिकली जब आप टीदर शूट करते हैं तो आप चाहते हैं कि आपका जो कनेक्शन कंप्यूटर के साथ में हो वो फ्लॉलेस रहे, यानी कि जिस वक्त आप शूट कर रहे हैं उस वक्त ऐसा नहीं होना चाहिए कि कनेक्शन बीच में ब्रेक हो रहा है, क्योंकि होगा क्या, आप उधर शॉट लेंगे, इधर कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा तो आपकी फाइल ट्रांसफर नहीं हो पाएगी, पूरा का पूरा शूट आपका बीच में रुक जाएगा। इंस्टेड ऑफ के टीदरिंग आपको बेनिफिट पहुंचाए, आपका शूट प्रोसेस बहुत लेट हो जाएगा। और जब आपके साथ में क्लाइंट खड़ा होता है तो आप नहीं चाहते कुछ भी इस टाइप की कॉम्प्लिकेशंस आए और यहाँ पर टाइम आपका वेस्ट हो। तो Lightroom के साथ में ये प्रॉब्लम है कि आप जब भी उसके साथ टीदरिंग करेंगे और वहां पे जब आप कैमरा को ऑन करते हैं, camera automatically stand by mode में चला जाता है, तो वहां पे Lightroom hang कर जाता है। Lightroom उसके बाद में आपके कैमरा को डिटेक्ट नहीं करता है। तो उसके बाद आप पूरे कनेक्शन हटाइए, Lightroom को रीस्टार्ट कीजिए, फिर जा करके वो कहीं आपका कैमरा डिटेक्ट करेगा। और वहीं जब से मैंने capture one को इस्तेमाल करना शुरू किया है, मेरा टीदरिंग प्रोसेस जो है बहुत स्मूथ हो गया है। सो capture one मेरी चॉइस है, बट आप अगर Lightroom इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपके पास Lightroom है या आपको Lightroom इस्तेमाल करने की आदत है, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरी पर्सनल प्रेफरेंसेस हैं और ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस हैं जो मैं यहाँ पर आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो Software हमने जान लिया कि हमारे पास Lightroom है, हमारे पास में capture one है। हम इस वीडियो में capture one के ऊपर बात करेंगे। अब एक चीज आपको और चाहिए, वो है केबल। वो केबल जिससे आप अपने कैमरा को कनेक्ट करेंगे अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के साथ में। तो सबसे कॉमन नाम आज की डेट में है टीदर टूल्स। टीदर टूल्स की जो केबल्स हैं बहुत एक्सपेंसिव हैं, चार पाँच हज़ार रुपए की केबल आती है। सो, उसका ऑल्टरनेट ये है कि आपके कैमरा के साथ जो केबल आती है वो छोटी सी केबल आती है। आपके कैमरा के साथ अगर केबल नहीं भी आई है तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है। ये नॉर्मल एक U S B C type cable है जो कि Z six के अंदर लगती है। और यहाँ पर मैं आपको एक दूसरी केबल दिखाता हूँ। ये एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव वाली केबल है, लेकिन इसका जो कनेक्टर है ये मेरे एट टेन के अंदर लगता है। तो इंस्टेड ऑफ के मैं टीदरिंग टूल्स की केबल्स लेकर के आऊँ, मैं इन केबल्स को यूज़ करता हूँ और इनको एक्सटेंड करने के लिए ये है U S B extension cable. इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप इसको देख सकते हैं और यहीं से आप इसको ऑर्डर भी कर सकते हैं। मैंने जो केबल खरीदी है उसी का ही एग्जैक्ट लिंक मैंने आपको यहाँ पर इस वीडियो में डाल करके दिया है। तो आपको अगर ये खरीदना है आप खरीद लें, शायद दो सौ ढाई सौ रुपये की केबल है। तो अब आप ये देखिए कि एक सिंपल दो सौ ढाई सौ रुपये की केबल, ये कोई भी केबल आपके हार्ड डिस्क वाली, आपके कैमरा के साथ जो केबल आई है वो आपने सिंपल करना यह है कि इसको आपने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। और बेटर यह है कि आप यहां पर इसको टेप कर दें। टेप भी नहीं करते हैं तो आप सिंपल सा इसको यहां से इस तरीके से आप यहां पर इसको लगा लें, ताकि ये जब खिंचे भी तो ये निकले नहीं। उसके बाद में ये हिस्सा जो है आपके कैमरा में कनेक्ट होगा और ये साइड जो है वो आपके लैपटॉप के अंदर जाएगी। सो, मैंने यहाँ पर एक डॉक यूज़ किया हुआ है, उस डॉक के साथ में मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। So let me connect it. मैंने डॉक के साथ यहाँ पे इसको कनेक्ट किया और अब मैं अपना Z seven यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ। ओके, तो मैंने Z seven यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। सो, अब हम क्या करते हैं, एक बार capture one को खोलते हैं। ओके, सो हम यहाँ से capture one खोलते हैं। सो capture one में हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं एक new session. So new catalogue या न्यू सेशन, कैटलॉग और सेशन के अंदर एक डिफरेंस है, पर मैं हमेशा सेशंस क्रिएट करना प्रेफर करता हूं क्योंकि सेशंस के अंदर जो capture one है अपना एक फोल्डर स्ट्रक्चर क्रिएट कर देता है जो बहुत हेल्पफुल होता है। ओके, सो यहाँ पर हम सबसे पहले क्रिएट करेंगे name, session name. Session name बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, अभी यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, मेरा जो स्टूडियो है मैं उसका नाम देता हूँ यहाँ पे V G Studios, right. So V G Studios के लिए हम कवर शूट कर रहे हैं, V G Studios cover. Okay, कहाँ पर हम सेव कर रहे हैं, यहाँ पे लोकेशन हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। सो, मैं प्रेफर करता हूँ अपनी सैमसंग की मेरे पास एस एस डी है उसके अंदर। सो, मेरे जितने भी क्लाइंट के काम होते हैं वो मैं यहाँ पर सेव करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको किया चूज़। अब यहाँ पे जो फोल्डर जो क्रिएट होंगे वो क्रिएट होगा एक मास्टर वीजे स्टूडियोज कवर, और उसके अंदर जो फोल्डर्स क्रिएट होंगे वो होगा कैप्चर, उसके अंदर आएगा एक सिलेक्ट्स, एक आउटपुट, एक ट्रैश, राइट। और कैप्चर नेम जो रहेगा वो है V G Studios underscore cover. So let's create this first. Okay, अब ये नया सेशन हमारा ओपन हो गया है, पर मैं साथ में आपको ये फोल्डर एक बार दिखाता हूँ कि वो किस तरीके से क्रिएट हुआ। सो, यहाँ पर अगर हम आएंगे तो यहाँ पे वीजी स्टूडियोज कवर एक फोल्डर बन चुका है और उसके अंदर आप यहाँ पे देखिए ये कैप्चर फोल्डर। इस कैप्चर फोल्डर के अंदर बेसिकली जो भी अब इमेजेस हम यहाँ पे कैप्चर करेंगे वो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर आएंगी। जो भी हम आउटपुट निकालेंगे इसमें से कोई भी हम आउटपुट निकालते हैं, जैसे कि हम उसको टिफ आउट निकालते हैं या हम डी एन जी आउट निकालते हैं या हम जेपेग आउट निकालते हैं, तो वो बाय डिफॉल्ट आउटपुट फोल्डर के अंदर आएंगी। सिलेक्ट्स के अंदर क्या होता है कि अगर आपने कुछ इमेजेस सेलेक्ट की हुई हैं, उन सेलेक्ट्स को आप इधर डालना चाहते हैं तो वो सेलेक्ट्स के अंदर आती हैं। सो यहाँ पर अब हम एक और चीज़ करेंगे, हम एक काम करते हैं, हम कैप्चर फोल्डर के अंदर जाते हैं और यहाँ पर एक नया फोल्डर क्रिएट करते हैं और इसको हम दे देते हैं लाइट टेस्ट। ओके, एंड हमने सोचा कि भाई हमारे पास में आज जो है आठ से दस हमारे पास लुक्स होने वाली हैं, तो अलग अलग लुक्स की बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे जो बात कर रहा हूँ बेसिकली कमर्शियल के हिसाब से कर रहा हूँ, जिसके अंदर मैं लुक्स डिसाइड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर करते हैं shoot one and create a new folder, shoot two, और ऐसे हम एक और फोल्डर बनाते हैं और इसको डालते हैं शूट थ्री। आप इसमें कुछ भी कह सकते हैं, आप गारमेंट वन, गारमेंट टू या look one, look two, look three, आप इस तरीके से भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। सो, अब यहाँ पर हमने फोल्डर तो बना लिए हैं, लेकिन यहाँ पे जब हम capture one पे आएंगे तो capture one को ये समझ में नहीं आएगा कि उसको कहाँ पर कैप्चर करना है। तो हम क्या करेंगे, इनको लाएंगे और यहाँ पर हम सेशंस फेवरेट के अंदर डाल देंगे, राइट। सो अब आप देखेंगे यहाँ पर हमारे पास में ये फोल्डर्स क्रिएट हो चुके हैं। जब यहाँ पर आप आइए, यहाँ पर ये कैमरा आपको दिखाई देगा। एक सेकेंड, कैमरा को ऑन कर देते हैं यहाँ पर, एंड जैसे ही मैंने कैमरा ऑन किया, आप यहाँ पर देखिए इसको ये कह रहा है रजिस्टर करने के लिए, don't register, अभी नहीं रजिस्टर कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो जैसे ही मैंने कैमरा ऑन किया, capture one ने उसको इमीडिएटली आइडेंटिफाई किया, सारी सेटिंग्स मेरे पास यहाँ पर आ गई हैं। यहाँ से मैं अपर्चर को यहीं से चेंज कर सकता हूँ, I S O मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं अभी शटर को नहीं चेंज कर पा रहा हूँ, एक मिनट यहाँ पर ओके। ये जो वहाँ पर अभी शटर इसलिए नहीं दिखाई दे रहा था क्योंकि यहाँ पे कैमरा मेरा गलती से वीडियो मोड पे था। अब जैसे ही मैंने उसको आ, स्टिल मोड के ऊपर डाला तो यहाँ पर आप देखिए शटर की भी यहाँ पर मेरे पास में ऑप्शंस आ गए, तो मैं शटर को भी चेंज कर पा रहा हूँ, राइट। सो अब यहाँ पर है कैप्चर नेमिंग। ओके, सो हम कैप्चर नेमिंग को हम यहाँ पे करेक्ट करते हैं। Okay, so let's go here. So इसको अभी मैं पहले हटा देता हूँ। हम डालते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट नेम और हम यहाँ पे डाल देते हैं डिजिट काउंटर और फोर डिजिट काउंटर यहाँ पर हमारा चलेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं अगर आप यहाँ पे डालना चाहते हैं, आपको जो भी कुछ डालना है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो एक मैं यहाँ पर करंट डेट और ऐड कर देता हूँ। सो अब क्या हो गया, डॉक्यूमेंट नेम, करंट डेट और उसके बाद नीचे फोर डिजिट काउंटर। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो डॉक्यूमेंट नेम क्या है, डॉक्यूमेंट नेम हमारा जो है वो है V G studios underscore cover, नीचे आपको दिखा रहा है। उसके बाद में date March ten twenty twenty one और उसके बाद में आ रहा है हमारा फोर डिजिट काउंटर जो कि यहाँ पर हमारे को दिखाई दे रहा है triple zero one. Dot I I Q से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जब आप शूट करना शुरू करेंगे तो वहाँ पर आपको नॉर्मल आपका एन ई एफ या सी आर टू जो भी आपका कैमरा आप यूज़ कर रहे हैं उसका जो भी रॉ फॉर्मेट होता है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। सो, यहाँ पर हम एक चीज़ और डाल देते हैं and that is here it is collection name. So अब जो हमारा फाइल होगा वो फाइल के अंदर डेट भी आ रहा है यहाँ पर। अगर आपको डेट नहीं चाहिए आप उसको हटा सकते हो। मैं इनको सेपरेट करने के लिए एक इनके बीच में अंडरस्कोर लगा देता हूँ, राइट, ताकि थोड़ा सा इजी हो जाए। आप देखेंगे नीचे जो भी मैं यहाँ पे चेंज करता जा रहा हूँ वो यहाँ पर पीछे दिखाई दे रहा है, राइट। सो यहाँ पर आपके पास में डेट के अलग अलग फॉर्मेट्स हैं, आप जिस फॉर्मेट में आप लगाना चाहें उस फॉर्मेट में आप लगा सकते हैं, वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा और आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा। पर ये मेरा तरीका है, अगर आपको डेट नहीं यूज़ करनी, आपको इसमें कुछ भी चेंजेस करने हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। The idea is कि मैं आपको यहाँ पे पूरा एक सेटअप दिखा रहा हूँ किस तरीके से मैं टीदरिंग सेटअप क्रिएट करता हूँ, राइट। सो अब यहाँ से हम ओके कर देते हैं। ओके करके अब इसको हम वापस लगा देते हैं इधर तो अब हम यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर आकर के ये जो हमने सेशन फोल्डर्स जो हमने यहाँ पे किए थे, सेशन फेवरेट्स, इसको राइट क्लिक करके हम यहाँ पे कह देंगे set as capture folder. So अब ये हमारा हो गया है कैप्चर फोल्डर। सो अब जो भी हम स्टार्टिंग के जो शॉट्स लेंगे वो स्टार्टिंग के शॉट्स मेरे कहाँ जाएंगे, लाइटिंग टेस्ट के अंदर। आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो कहाँ जाना है, डेस्टिनेशन लाइट टेस्ट। तो जो भी मैं लाइटिंग का टेस्ट कर रहा हूँ, जब मैं one light, two light, three light setup जो भी मैं क्रिएट करता हूँ, जो भी कुछ मैं वहाँ पे लाइटिंग पे चेंजेस करूँगा, वो शॉट्स मेरे क्लाइंट के किसी काम के नहीं है। तो यहाँ पर हम जो टेस्ट करेंगे वो हमने यहाँ पे डाला, और जब हम बिल्कुल फाइनल रेडी हैं शूट करने के लिए तो उसके बाद हम आते हैं शूट वन और यहाँ पर हम करेंगे उसको select as capture folder. Again we'll come here and now our capture is happening in shoot one. So more or less ये हमारा पूरा पूरा सेटअप था टीदरिंग कैप्चर करने का। इसके अंदर आप अपने चेंजेस खुद कर सकते हैं, बहुत कन्वीनियंट है। आप एक बार capture one को अच्छे से एक्सप्लोर कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि आगे भी एक दो वीडियोस आपके लिए बनाऊं capture one के। सो, अगर आपके कुछ भी सवाल हैं, आपको capture one से रिलेटेड कुछ आप पूछना चाहते हैं, आपको केबल्स को लेकर कोई डाउट है, आपका कैमरा कनेक्ट नहीं हो पा रहा, कोई भी आपको डाउट है या कोई भी कमेंट आप करना चाहते हैं, कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं, तो प्लीज़ यहाँ पर इस वीडियो पे आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. मैं इस चैनल के ऊपर नए नए वीडियोज़ डालता रहूँगा, आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा अपने एक्सपीरियंसेस को, आपको नई नई टिप्स और नई नई ट्रिक्स आपके साथ में मैं शेयर करता रहूँगा।